shrikhand mahadev जी। दोस्तों श्रीखंड महादेव जी के सभी प्यारे भक्तों को मेरा ओम नमः शिवाय। तो दोस्तों श्रीखंड महादेव जी यात्रा 2024 के अपडेट अभी तक तो नहीं आए हैं, ठीक है। जैसे ही कोई अपडेट मिलता है मैं आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट करवा दूंगा। फिलहाल दोस्तों हम बात कर रहे हैं श्रीखंड महादेव जी के ट्रैक में सबसे ज़्यादा आक्सीजन की कमी आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, किस पॉइंट में सबसे ज़्यादा आक्सीजन की कमी आपको देखने को मिलेगी। अक्सर लोगों की क्वायरी दोस्तों रहती है कि अगर हमें कोई ये बता दे कि श्रीखंड महादेव जी यात्रा में सबसे ज़्यादा आक्सीजन की कमी कहाँ पे होती है, ठीक है, ट्रैक कैसा रहता है, कितना लेंथी ट्रैक है, मौसम कैसा रहता है, तो हर एक चीज़ के बारे में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो, ठीक है ना। ऐसा आपको बड़े से बड़ा यूट्यूबर नहीं बताएगा, ठीक है। ये ऐसी छोटी छोटी बातें होती है ना जो लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, ठीक है। फिर जब आप लाइव ट्रैक में यहाँ पे आते हो फिर आपको पता लगता है कि नहीं यार, हमने जैसे देखा था वैसा तो था नहीं, यहाँ पे इसका अपोजिट है, इसका उल्टा है, यहाँ पे तो और भी ज़्यादा दिक्कतें हो सकती है। तो इसीलिए मैंने ये जो चैनल है Source of bless इसको बनाया है, इसको आप लोगों के लिए, ताकि जो फर्स्ट टाइम श्रीखंड महादेव जी यात्रा पे आ रहे हैं, ठीक है, ताकि मैं उन लोगों को अच्छे से बता सकूँ, उन लोगों को अच्छे से मैं गाइड कर सकूँ और जो यात्रा जो ट्रैक है इसकी जो कंडीशन के बारे में आपको सच्चाई से रूबरू करवा सकूँ। फिलहाल दोस्तों श्रीखंड महादेव जी यात्रा देखो जाओ से आपकी स्टार्ट होती है, जाओ से श्रीखंड महादेव जी लगभग 32 से 35 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है ना। तो जाओ से जैसे यात्रा स्टार्ट होती है आपके बराटी नाला के लिए लगभग 6 किलोमीटर पड़ता है, तो 6 किलोमीटर उतना ज़्यादा टफ नहीं है, फुल ऑक्सीजन रहती है, 3-4 घंटे में पहुंच जाती हो। बराटी नाला से थोड़ा सा टफ होता है थाचड़ू के लिए, थाचड़ू बराटी नाला से लगभग 7 से 8 किलोमीटर है और ये थोड़ा सा टफ चढ़ाई आपके लिए हो सकती है, लेकिन ऑक्सीजन आपके लिए फुल ऑन यहाँ पे होती है, कोई इश्यू नहीं है, बड़े इजीली आप 5-6 घंटे में कर लेते हो। उसके बाद 3 से 4 किलोमीटर आपका रह जाता है काली टॉप। काली टॉप के लिए भी उतनी ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी आपको देखने को नहीं मिलती है। फिर काली टॉप से 7 से 8 किलोमीटर आपका भीमद्वार है, तो उसको भी आप बड़े इजीली 5 से 6 घंटे में आप कर लेते हो, ठीक है। फिर जैसे आप भीमद्वार पहुँचते हो दोस्तों, भीमद्वार से ऊपर आपको ऑक्सीजन की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। भीमद्वार से आपका जो माता जो पार्वती बाग है लगभग 2 किलोमीटर है, तो इसके बीच में बहुत से लोग मैंने देखा है उनकी तबीयत खराब होना स्टार्ट होती है, उनको वॉमिटिंग यानी उल्टियाँ होना स्टार्ट हो जाती है। तो उनके बीच में ही जो सिम्टम जो लक्षण दिखाई देते हैं ऑक्सीजन की कमी के, तो इसके बीच में ही होना स्टार्ट हो जाता है। पार्वती वैली समुद्र तल से लगभग 14,500 से 15,000 फीट है दोस्तों, और यहाँ से 6 किलोमीटर रह जाता है आपका श्रीखंड महादेव जी का ट्रैक। तो ये जो 6 किलोमीटर है दोस्तों, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी आपको देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो पार्वती वैली से ऊपर ही श्रीखंड महादेव जी के लिए सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी देखने को मिलती है और सबसे ज़्यादा जो इंसिडेंट जो डेथ होती है श्रीखंड महादेव जी यात्रा में इस यहाँ से ऊपर ही होती है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन लेवल कम होती है और आपकी बॉडी उस चीज़ को इंडोर नहीं कर पाती है, है ना, कंज्यूम नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे आपको अपने जान से भी हाथ धोना पड़ सकता है। तो दोस्तों अगर इस बार जो श्रीखंड महादेव जी में अगर बर्फ़ कम होती है, देखो जो पौराणिक रूट आपका बाय नैन सरोवर है जो कि 6 किलोमीटर पड़ता है आपके पार्वती बाग से, तो प्रशासन के द्वारा जो पौराणिक रूट को खोल दिया जाएगा अगर बर्फ़ कम रहती है, ठीक है। लेकिन अगर दोस्तों लास्ट ईयर के जैसे बर्फ़ ज़्यादा रहती है तो फिर जो शॉर्ट में जो रास्ता है जो आप देख रहे हो जो वीडियो में। और जो पार्वती वैली से जो ये संकरा रास्ता आप देख रहे हो ना, ऐसे ऊपर जाके जैसे नाला जैसा बना है, यहाँ से आपको डायरेक्ट चढ़ना है श्रीखंड महादेव जी शिवलिंग के लिए, ठीक है, जो कि 3 किलोमीटर यहाँ से रहता है। तो 3 किलोमीटर इतना ज़्यादा टफ होता है ना भाई, 6 से 7 घंटे का वक्त भी आपको लग सकता है। और आक्सीजन की कमी ना सबसे ज़्यादा यहाँ पे होती है। ये वाला रास्ता बहुत ही ज़्यादा टफ है, बजाय आपका जो नैन सरोवर वाला उतना ज़्यादा टफ नहीं है जो पुरानिक रूट है आपका, ठीक है। अगर बर्फ़ कम रहती है तो फिर आपको बाय नैन सरोवर वाला रास्ता ही खोल दिया जाएगा। और मैं तो यही आशा करता हूँ कि इस बार जो नैन सरोवर वाला जो रास्ता है वही ओपन हो। बर्फ़ अभी 20 से 22 दिन है और तब तक के लिए जिस हिसाब से गर्मी अभी है, टेम्परेचर जिस हिसाब से अभी है, तो उस हिसाब से हो सकता है कि बर्फ़ थोड़ा कम हो जाए और प्रशासन आपका जो नैन सरोवर वाला रास्ता है उसको ओपन करे। बाकी ये जो नाले वाला रास्ता है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, बहुत ही टफ है, आप इसको नहीं कर पाओगे, ठीक है। मैं ये नहीं बोलता हूँ क्योंकि ये लाइव चीज़ें है। मैं 3 साल, इन 8 सालों में 3 सालों में मैंने ये जो शॉर्टकट वाला रास्ता अपनाया है ना, और ये इतना ज़्यादा खतरनाक है ना भाई, आप पूछो ही मत, आधे से ज़्यादा लोग तो यहीं से वापस हो ही जाते हैं, ठीक है। बट भाई बाकी आपका जो नैन सरोवर रास्ता है वो पुराने के अच्छा है, थोड़ा सा लेंथी है, 6 किलोमीटर है, लेकिन आप वहाँ से बड़े इजीली उस ट्रैक को कर पाओगे, ठीक है ना। बाकी तभी मैं बोलता हूँ आप देखो श्रीखंड महादेव जी की यात्रा की जो प्रिपरेशन है, तैयारियाँ स्टार्ट कीजिए, डेट आ जाएंगी, अनाउंस हो जाएंगी, कोई बड़ी बात नहीं है, वो एक दिन की बात है, ठीक है ना, एक दिन में हो जाती है अनाउंस। आप प्रैक्टिस कीजिए, ब्रीथिंग एक्सरसाइज ज़्यादा से ज़्यादा आप कीजिए, तभी आप इतने बड़े हाई ऑल्टीट्यूड में सर्वाइव कर पाओगे और आपकी यात्रा अच्छे से मंगलमय तरीके से होगी, ठीक है। ये श्रीखंड महादेव जी वो भी यही चाहते हैं और उनके वो ये मेरे थ्रू ये शायद आपको बताना चाहे तो जो पहली बार श्रीखंड महादेव जी यात्रा पे आ रहे हैं, ताकि मेरा जो भक्त यहाँ पे पहुँचे वो पूरी तैयारी के साथ पहुँचे, उसी किसी तरह की कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े, ठीक है। मैं आपको छोटी से छोटी चीज़ें बता देता हूँ, तो इसीलिए यार मेरा जो चैनल के साथ आप बने रहिएगा, ठीक है ना। हर एक छोटी से छोटी चीज़ मैंने आपको बताई हुई है श्रीखंड महादेव जी के ट्रैक के बारे में। फिर भी आपकी कोई क्वायरी है तो बिंदास आप कमेंट में जाके लिख सकते हो, मैं तुरंत इसका रिप्लाई आपके लिए कर दूंगा। जय श्रीखंड महादेव।